Hello everyone, स्वागत है आपका Hindi Rush में। टीवी का मौसम इन दिनों बदलता नजर आ रहा है। ऑडियंस के पसंद के हिसाब से टीवी के शोज को आगे बढ़ाया जा रहा है और अगर शो को टी आर पी नहीं मिल रही तो उसे तुरंत ऑफ एयर कर दिया जाता है। आइए इस वीडियो में हम आपको बताते हैं ऐसे ही टॉप सेवन टीवी शोज के बारे में जो जल्द ही ऑफ एयर होने जा रहे हैं। jhansi ki rani, ये शो इस साल ग्यारह फरवरी को ऑन एयर हुआ था। इस शो में अनुष्का सेन रानी लक्ष्मीबाई का कैरेक्टर प्ले कर रही हैं। इस शो की कहानी एक ऐसा फॉर्मूला है जो पहले भी टीवी पर दिखाया जा चुका है। यही नहीं, शो से तुरंत पहले ही कंगना रनौत की फिल्म भी रिलीज हुई थी। ऐसे में इस बार शो को ऑडियंस नहीं मिली और सिर्फ पांच महीने के बाद ही ये शो ऑफ एयर होने वाला है। केसरी नंदन, केसरी नंदन को साल की शुरुआत के साथ लॉन्च किया गया था। फर्स्ट जनवरी से ऑन एयर गया ये शो छह महीने के बाद ही ऑफ एयर होने जा रहा है। दंगल पर आधारित इस शो में मैरी कॉम, गीता फोगाट जैसे सेलिब्रिटीज नजर आए थे। हालांकि इस खास गेस्ट अपीयरेंस के बाद भी ये शो टी आर पी के मामले में कोई बढ़त नहीं दिखा पाया। सिलसिला बदलते रिश्तों का टू, सिलसिला बदलते रिश्तों के दूसरे सीजन को इस साल मार्च में शुरू किया गया था। हालांकि दूसरा सीजन टीवी पर नहीं आया, इसे ऑनलाइन ही लॉन्च किया गया था। हालांकि ऑनलाइन टी आर पी में भी ये शो कुछ खास कमाल नहीं कर पाया है, जिसके बाद कुछ महीनों बाद ही अब इस शो को ऑफ एयर कर दिया जाएगा। इस शो में अनेरी वजानी, तेजस्वी प्रकाश और कुणाल जयसिंह मुख्य भूमिकाओं में नजर आते हैं। दिव्य दृष्टि, स्टार प्लस के शो को तेईस फरवरी को लॉन्च किया गया था। हालांकि अब जब इस सुपरनैचुरल शो को टी आर पी नहीं मिल रही है तो ऐसी खबरें हैं कि ये शो जल्द ही ऑफ एयर कर दिया जाएगा। हाल में ही मानसी श्रीवास्तव को इस शो में छिपकली बनने के लिए ट्रोल किया गया था। yeh hai mohabbatein, yeh hai mohabbatein के ऑफ एयर होने की खबरें आज से नहीं बल्कि पिछले दो सालों से आ रही हैं। हालांकि अच्छी खासी टी आर पी के चलते इस शो को टीवी पर अभी भी जारी रखा गया है। yeh hai mohabbatein तेरह दिसंबर दो हज़ार तेरह को ऑन एयर किया गया था। इस शो को छह साल होने वाले हैं। काफी लंबा सफर तय करने के बाद ये शो अब जल्द ही ऑफ एयर जाएगा। इश्क में मरजावा, निया शर्मा और अर्जुन बिजलानी का ये शो जल्द ही ऑफ एयर होने वाला है। इस शो को बीस सितंबर दो हज़ार सत्रह को ऑन एयर किया गया था। इस शो को कई महीने तक अच्छी टी आर पी नहीं मिली। इसकी वजह से दो सालों तक चलने वाले इस शो को तुरंत ऑफ एयर करने का फैसला लिया गया। इस शो से अलीशा पनवर के जाने के बाद इसे अच्छी टी आर पी नहीं मिल पाई। Sarvagun Sampanna, Sarvagun Sampanna को शुरू हुए अभी तीन महीना भी नहीं हुआ है कि ऐसी खबरें आ रही हैं कि ये शो जल्द ही ऑफ एयर होने वाला है। टी आर पी ना मिलने की वजह से रातों रात इस शो से चार बड़े कलाकारों को निकाल दिया गया। अब इस शो के प्लॉट को बदल दिया गया है। श्रेनू पारिख के लुक पर भी काफी खर्चा किया गया है। हालांकि इतना सब करने के बाद भी अगर शो को ऑडियंस पसंद नहीं करती तो मेकर्स इस शो को जल्द से जल्द ऑफ एयर कर देंगे। श्रेनू के साथ इस शो में जैन इमाम मुख्य भूमिका में है। वेल, तो ये थी उन टीवी सीरियल्स की लिस्ट जो जल्द ही टीवी से ऑफ एयर जाने वाले हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए, इस पर कमेंट कीजिए और ऐसे ही अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करना मत भूलिए Hindi Rush.